हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं सब? मैं आशा करती हूँ आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, हैप्पी होंगे, हेल्दी होंगे, मज़े में होंगे। और मैं ममता आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करती हूँ अपने चैनल mamta family vlog में और अपने डेली के रूटीन में। तो आज फिर से मैं आप सबके साथ में अपने जो है विंटर का morning routine शेयर करने वाली हूँ कि मैं किस तरीके से इतनी ज़्यादा ठंड में सुबह सुबह अपने घर के सारे काम बिना किसी की हेल्प के अकेले ही करती हूँ। और देखो सर्दी चल रही है, ठंड इतनी ज़्यादा पड़ रही है। अभी हमारे इधर तो सूर्य नारायण भी निकलने बंद हो गए हैं, दस बारह दिन से दर्शन नहीं हुए हैं। और ऐसे में सुबह उठ कर के घर के काम निपटाना बहुत मुश्किल होता है। तो बस वही मैं आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ कि मैं किस तरीके से अकेले जो है अपने घर के सारे काम करती हूँ। तो अभी जो है यहाँ पर सुबह सुबह छः बजे उठ गई हूँ। उठ कर के थोड़ा सा गैलरी में घूमी, फिर जो है गीज़र ऑन करके हाथ मुँह धुला है और उसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा जो है मॉइस्चराइज़र लगा रही हूँ। और गीज़र ऑन किया था तो गर्म पानी से हस्बैंड जी भी हाथ पैर धुल के आ गए हैं और ये जा रहे हैं जैक और डुग्गू को घुमाने। और बस यहाँ पे वैसलीन लगा के थोड़ा सा हाथ और मुंह पे मैं आ गई हूँ किचन में चाय बनाने के लिए। सुबह सुबह अगर थोड़ा सा जो है मॉइस्चराइज़र लगा लो तो फिर जो है स्किन खिंची खिंची नहीं लगती है, वरना काम में पड़ जाओ तो बिल्कुल भी जो है टाइम नहीं मिलता है। फिर तो नहाने के बाद ही लगाना होता है और मुझे जो है थोड़ा सा आलस लगता है जब स्किन खिंची लगती है। तो अभी जो है देखिए आ गई हूँ चाय लेकर के और बाहर आई हूँ तो ये देखिए मौसम, हमारे यहाँ का जो मौसम है अभी जो है सात बज रहे हैं और ये जो कोहरा गिर रहा है ऐसा ही मौसम पूरे दिन रहता है, सुबह से शाम तक ऐसे ही कोहरा गिरता रहता है। और ये देखिए इन्होंने यहाँ पर आग जला के रखी है। तो मैं चाय देने गई थी इनको, फिर जो है वहीं पे बैठ गई थोड़ा सा हाथ सेक के और हाथ सेकने के बाद फिर आ गई हूँ अंदर। तो अंदर आकर के अपने जो डेली के काम हैं घर के वो शुरू कर दिए हैं। और देखो ये जो काम है हाउसवाइफ के, हम सबकी नज़र में तो बहुत वैल्यू है, बहुत ज़्यादा ज़िम्मेदारी का काम है, बहुत जो है एक होता है ना ध्यान रहता है कि भाई ये काम निपटाना है वो काम, दूसरे की नज़र में भले ही वैल्यू हो या ना हो, लेकिन हम सबकी नज़र में बहुत ज़्यादा वैल्यू है, क्योंकि ये सारे काम भी देखो टाइम पर ही अच्छे लगते हैं और इनको करने का भी एक तरीका होता है। तो वही सारी चीज़ें मैं आप सबके साथ अपने ब्लॉग में शेयर करती हूँ। तो बस अंदर आकर के सबसे पहले जो है फटाफट बिस्तर लगा दिया है, उसके बाद मैं ये कपड़े रख रही हूँ। तो हमारे यहाँ तो धूप नहीं निकलती है, अभी मैंने दिखाया आप लोगों को, बिल्कुल ऐसे ही मौसम रहता है।
तो कपड़े क्या होते हैं, मशीन में सुखाने के बाद फिर इनको अंदर डालती हूँ, इधर उधर खूंटियों पे टांगती हूँ और दो दो तीन तीन दिन सूखते हैं। तो सारे मैंने सुखा करके इकट्ठे कर लिए हैं और अभी जो है जा रही हूँ इन सबको जो है तही लगा करके रख दूँगी। बहुत ज़्यादा हो गए हैं, पूरी जो है पेटी जो है ऊपर तक मतलब सारे पेटी पे कपड़े ही कपड़े दिख रहे थे। और अभी जो कपड़े हैं एक तो ज़्यादा निकलते हैं, ऊपर से मोटे कपड़े हैं जिनको सूखने में बहुत टाइम लगता है। तो सारे कपड़े सुखा करके फिर यहाँ पर सारे मैं घर ही लगा के रख दूँगी और इनको रखना है अलमारी में। लेकिन अभी जो है अलमारी भी काफ़ी ज़्यादा मैसी है, उथल पुथल मची है अलमारियों में। तो आज मैं उनको भी साफ़ करूँगी अगर मुझे टाइम मिल गया थोड़ा सा। लेकिन उससे पहले यहाँ पर ये जो कमरे की अलमारी है तो इसको साफ़ कर दूँगी। इसको मैं रोज़ नहीं साफ़ कर पाती हूँ। पूरे घर में जैसे डस्टिंग तो दूसरे तीसरे दिन हो जाती है, लेकिन कुछ जगह पे जो है डस्टिंग हफ्ते दस दिन में होती है, जैसे कि ये वाली अलमारी है तो मैं आज इसको साफ़ कर रही हूँ। अभी इसको मैंने आठ दस दिन पहले साफ़ किया था, लेकिन फिर जो है धूल इकट्ठी हो जाती है धीरे धीरे। तो आज मैंने यहाँ पे इसकी जो है खूब अच्छे से सफाई कर दी है, सारी चीज़ें हटा के फिर जो है डस्टिंग की है और उसके बाद फिर से जो है सब कुछ रख दूँगी। और फिर जो है पूरे घर में झाड़ू और पोछा लगाना है तो वो सारा काम करूँगी। और अभी जो है खाना भी दोपहर का बनाऊँगी। बहुत सारे काम हो जाते हैं और कपड़े जो है बहुत अभी जो है मैंने इतने घर ही किए हैं, लेकिन अभी भी धुलने के लिए रखे हैं जो मैंने सुबह उठ के मतलब कल शाम में मैंने भिगोए थे बाल्टी में, तो वो रखे हैं कल के धुलने के लिए। तो अभी जो है अलमारी पूरी साफ़ कर दी है, फिर उसके बाद उसी चादर को मैंने झाड़ के बिछा दिया है और फिर यहाँ पे लग गई हूँ, झाड़ू वगैरह लगा लूँगी पूरे घर में अच्छे से। और सुबह सुबह देखो कितनी भी ठंड हो, लेकिन क्या होता है कि भाई पहन ओढ़ के शॉल वगैरह ओढ़ लो, फिर उसके बाद जो है अपने काम में लग जाती हूँ। और <laughs> कई बार मैं क्या करती हूँ, जैसे हस्बैंड जी का फ़ोन ले लेती हूँ तो उसको मैं रख देती हूँ साइड में भजन वगैरह लगा करके, तो अच्छा लगता है सुनते सुनते, पता नहीं कब घर के काम हो जाते हैं, पता नहीं चलता है। ये छोटी छोटी चीज़ें जो हैं वो ये अच्छी होती हैं, ये चीज़ें हमारा कहीं ना कहीं मन भी लगाती हैं और हमारा मन खुश भी रहता है। जैसे सब सुबह उठ के भजन वगैरह सुनो तो मन अच्छा हो जाता है, साथ में पॉजिटिविटी भी आती है और हमारे अंदर फुर्ती भी आती है, मन लगता है अपने घर के कामों में। और ये जो काम है देखो रोज़ रोज़ कर यही काम करने होते हैं हाउस वाइफ को, तो थोड़ी मतलब शायद किसी को बोरियत होती हो, पर मुझे तो नहीं होती है, मुझे जो है अच्छा लगता है रोज़ रोज़। तो अभी देखिए यहाँ पे बाल्टी भर कपड़े रखे हैं और अभी जो है सुबह सुबह हस्बैंड जी ने नहा भी लिया है, तो इनके कपड़े हैं, साथ में कल के कपड़े हैं, तो ये सारे कपड़े धुलने हैं। और फिर अभी झाड़ू लगा के आई हूँ, तो मैं जा रही हूँ पोछा लगाने के लिए। और अभी ठंड है तो ज़्यादातर सारे काम मैं गर्म पानी से ही करती हूँ, हल्का सा जो है गीज़र चला देती हूँ तो हल्का जो गुनगुना पानी आता है उसी से झाड़ू मतलब पोछा वगैरह सब हो जाता है, कपड़े भी भिगो देती हूँ।
तो अभी जो है थोड़ा सा मैंने यहाँ पर बाल्टी में निरमा डाला है। और सर्दियों में देखो जब पोछा हम लगाते हैं तो कई बार सर्दियों में जैसे कोई चीज़ गिरती है फ़र्श पे तो थोड़ी ज़िद्दी दाग हो जाते हैं ना, जैसे सब्ज़ी वगैरह का तरी गिर गई या चाय गिर गई, कुछ होता है मतलब जैसे बच्चों के हाथ से, तो फिर क्या होता है फ़र्श पे ज़िद्दी दाग पड़ जाते हैं जो कि छूटते नहीं हैं। तो मैं थोड़ा सा सर्फ ज़रूर डाल देती हूँ सर्दियों में। सर्फ से क्या होता है कि दाग वगैरह भी छूट जाते हैं, साथ में जैसे फ़र्श भी साफ़ हो जाती है। तो बस आज मैंने थोड़ा सा सर्फ डाल दिया, वही नहीं तो क्या करती हूँ थोड़ा सा नमक डाल देती हूँ पानी में। तो बस यहाँ पे जो है फटाफट मैंने पोछा लगाना शुरू कर दिया है। और देखिए हमारे डुग्गू जैक का बिस्तर पड़ा है, डुग्गू का मैंने ये देखिए बाहर बिछा दिया है। तो यहाँ पर जो है बिछाने के बाद मैं इसको यहाँ पे बिछा देती हूँ। ये जो है पूरा दिन इसको उड़ाना पड़ता है। अभी मैंने इसको उड़ाया है तो ये सोने लगा है, लेकिन क्या होता है जब आहट मिलती है तो फिर ये खोल के छत पे जाता है, अपना जो है कंबल वम्बल हटा के फिर ऊपर जाता है या फिर बाहर, तो फिर जो है दोबारा से इसको उड़ाना होता है। इस वजह से इसको मैं यहाँ पे जो है आंगन में बिछाती हूँ ताकि आंगन में ही लेटे। और पूरे घर में जो है पोछा लगाया है। और अभी ये देखिए गैलरी में तो काफ़ी बड़ा घर है, मतलब मैं खाली वीडियो में अपना कमरा, आंगन, किचन और गैलरी ही दिखाती हूँ। बाकी जैसे छत पे भी है उतना सारा, जैसे छत पे रोज़ तो नहीं लगाती हूँ, लेकिन जब लगाना होता है तो ऊपर भी हो जाता है। तो काफ़ी टाइम लगता है, करीब एक डेढ़ घंटे लगते हैं पूरे घर में झाड़ू पोछा करने में। और ये देखिए ये शैतान जो है मुझे जब पोछा नहीं लगाने दे रहा था। ये जब पोछा लगाओ तो ऐसे ही करता है, पोछे के आगे पीछे घूमेगा, कई बार तो मुंह में मुंह में जैसे पकड़ लेता है पोछा, फिर छोड़ता नहीं है, फिर शरारत करता है, पोछा जो है नोचने लगता है। अभी तो इसका मन है थोड़ा बाहर जाने का, तो इस वजह से नहीं कर रहा है, वरना ये पोछा पकड़ने के लिए दौड़ता है। और अभी देखिए आप लोगों से बातें करते करते मैंने पूरे घर में झाड़ू पोछा कर लिया, साफ़ सफाई हो गई, पूरा घर साफ़ हो गया है। और उसके बाद नहा करके आ गई हूँ, तो कपड़े नहीं धोए क्योंकि मौसम बहुत ख़राब है, धूप निकलने का कोई चांस नहीं है। तो फिर मैंने कहा मैं कहाँ जो है सुखाऊंगी, अभी तो धुल के मतलब सुखा करके आज तो फोल्ड करके रखे हैं। तो बस यहाँ पर मैं लग गई हूँ अपना मंदिर साफ़ करने में और सूखे कपड़े से ही डस्टिंग कर रही हूँ। तो यहाँ पे जो है पूरा मंदिर अच्छे से झाड़ दिया है। और ये जो कपड़ा है मैं इसको रखती हूँ नीचे आसन के नीचे, तो इससे मैं डेली जो है डस्टिंग करती हूँ, जब भी पूजा करती हूँ तो हल्का सा कपड़ा लगा देती हूँ, मंदिर साफ़ लग, लगने लगता है। और उसके बाद जल भर के लेकर आ गई हूँ और अब जो है करूँगी अपनी दिया बाती।
पूजा हो गई है, उसके बाद आ गई हूँ फटाफट किचन में। तो अभी जो है कर रही हूँ दोपहर के खाने की तैयारी और यहाँ पर मैंने निकाल लिया है सोया। तो आज जो है फ्रिज खाली है, कोई भी सब्ज़ी नहीं है, खाली आलू रखे हैं और सोया रखा था। तो सब्ज़ी बनाने का मन नहीं हुआ, मैंने कहा चलो आज मैं थोड़ा जो है सोया काट करके और फिर बनाती हूँ नमकीन चावल। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा जो है सोया ले लिया है, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा ही मैंने लिया है, बाकी रखा तो बहुत है तो सब्ज़ी के लिए छोड़ दिया। और इसको मैंने बारीक बारीक काट के यहाँ पे जो है धुल लिया है। और ये देखिए हमारे डुग्गू महाराज आ गए हैं। जब मैं किचन में आती हूँ तो ये पूरे दिन मतलब जैसे जब मैं जब तक किचन में रहूँगी तब तक ये पीछे ही रहेगा, गेट पे खड़ा रहेगा, बैठा रहता है और जैसे ही कुछ खटपट देखता है फिर आ जाता है अंदर। तो यहाँ पे जो है सोया साफ़ करके रख दिया है, थोड़ी सी चने की दाल निकाल ली है, उसको धुल के रखा है, साथ में चावल। तो यहाँ पर जो है बन रही है झटपट वाली सोया चना दाल डाल के खिचड़ी। और देखो सर्दियों में नमकीन चावल, तहड़ी, खिचड़ी वगैरह अच्छे लगते हैं गरम गरम, लेकिन ये जो सोया और चने दाल की खिचड़ी है इसे जो है सर्दियों में बना के देखो, ये जो है सर्दियों में ज़्यादा अच्छी लगती है। सोया सर्दियों में वैसे भी बहुत ज़्यादा हरा भरा आता है भर भर के, और सब्ज़ी खा के बोर हो जाओ <laughs> तो मन कर रहा था कि चलो आज थोड़ी सी जो है नमकीन चावल बनाती हूँ सोया डाल के। तो मैंने यहाँ पे आलू नहीं डाले हैं, खाली सोया और चने की दाल डाली है और बस जो है चावल डाल दिए हैं, उसके बाद जो है मसाले डाले हैं। तो बस इतनी ही चीज़ों से हमारी जो झटपट सी खिचड़ी है बन के तैयार हो जाती है और बहुत ही बढ़िया लगती है। तो यहाँ पर जो इसको मैंने छौंक दिया है और बस छौंकने के बाद थोड़ा सा पानी डाल के ढक दूँगी। और दोपहर भी हो रही है, धीरे धीरे जो है खाने का भी टाइम हो जाता है। घर के कामों में दिन कब निकल जाता है बिल्कुल पता नहीं चलता है। तो नमकीन चावल छौंक दिए, उसके बाद यहाँ पे जो किचन काउंटर है तो इसको भी थोड़ा सा साफ़ कर दूँगी। और बर्तन देख सकते होंगे तो सुबह के बर्तन भी मैंने नहीं लगाए हैं, मतलब शाम के बर्तन थोड़े बहुत सुबह के हो जाते हैं। कई बार क्या होता है मेरे घर में जैसे बच्चे हैं, बच्चे खाना नहीं खाते हैं, कई बार वो लेट खाते हैं थोड़ा सा, तो उनके भी बर्तन पड़े रह जाते हैं, तो वो सुबह धुलने होते हैं। तो पूरा जो है बकेट भरा है। तो नमकीन चावल छौंक दिए हैं, थोड़ा सा जो किचन काउंटर मैसी हो गया था इसको साफ़ किया है। और मुझे जो है अपना किचन भी क्लीन करना है, एक तरीके से डीप क्लीन करना है, लेकिन बिल्कुल भी जो है ठंड की वजह से ना ही हिम्मत भी नहीं हो रही है, साथ में टाइम भी नहीं मिलता है घर के कामों से। तो बस फटाफट जो है नमकीन चावल छौंके हैं, उसके बाद यहाँ पर मैंने बर्तन लगाने शुरू कर दिए हैं। तो बर्तन जो है सारे लगा दूँगी, फिर जो है जगह नहीं बचती है बिल्कुल भी दोबारा से बर्तन धुल के रखने की। तो सारे बर्तन मैंने लगाए हैं, उसके बाद जो बर्तन निकले हैं अभी जो है नमकीन चावल छौंके हैं तो उसमें भी थोड़े बहुत बर्तन गंदे हुए हैं और उसके जो मतलब सारे बर्तन हैं वो मैं धुल के रख दूँगी। और बर्तन वगैरह अगर धुलते जाओ तो थोड़े कम ही निकलते हैं, ऐसे तो बहुत ढेर लग जाता है सर्दियों में। और पानी इतना जो है ठंडा हो जाता है टंकी का, फिर जो है मतलब हिम्मत सी टूट जाती है कई बार। तो ये देखिए जब तक मैंने नमकीन चावल में जब तक सीटी आई तब तक जो है किचन के भी काम हो गए हैं। और यहाँ पर मैंने सबकी जो है प्लेट लगा दी है, साथ में मिर्च का अचार निकाल लिया है।
तो अभी जो है सभी लोगों ने खाना खा लिया है। फिर मैं आ गई हूँ अंदर कमरे में। यहाँ पे जो कपड़े की अलमारी है इसकी भी थोड़ी बहुत सफाई करनी है। कपड़े तो सुबह मैंने फ़ोल्ड करके रखे थे, लेकिन ये जो अलमारी है ये बहुत ज़्यादा मैसी हो गई है। तो इसके अंदर रहते हैं चार लोगों के कपड़े, हस्बैंड के, बच्चों के, जानू के, आर्यन के, साथ में थोड़े बहुत मेरे भी कपड़े हैं। तो ये जो है मैसी होती रहती है। मेरी अलमारी साफ़ रहती है, लेकिन ये वाली थोड़ी जो है जल्दी जल्दी मैसी होती है, इसमें बहुत ज़्यादा कपड़े हैं। तो सबके कपड़े मैं अलग अलग करके हमेशा से ही रखती हूँ, लेकिन हफ्ते दस दिन में फिर जो है बिखर जाते हैं। और देखो घर है, घर में साफ़ सफाई लगी रहती है, घर के काम लगे रहते हैं, तो पूरा घर तो अकेले साफ़ नहीं कर सकता कोई भी एक बार में। तो मैं क्या करती हूँ, जैसे जब भी कोई एरिया देखती हूँ गंदा हो रहा है तो उसको मैं साफ़ कर देती हूँ। घर का कोई भी एरिया हो, जैसे कि किचन वगैरह हो गया, रूम हो गया या फिर अलमारी हो गई। तो आज जो है टाइम मिल गया है, तो यहाँ पर मैं जो है अलमारी के जो कपड़े हैं सबको मैंने बाहर निकाल के फिर से जो है दोबारा से घर ही करके यहाँ पे जो है सबके अलग अलग मैंने रख दिए हैं। तो अभी देखिए यहाँ पर जो पूरी अलमारी है वो मैंने सही कर दी है। सभी के कपड़े अलग अलग फ़ोल्ड करके घर ही करके फिर जो है अलग अलग ही रख दिए हैं। लेकिन ये भी जो है कुछ ही दिनों के लिए है, हफ्ते दस दिन में फिर ये जो है मैसी हो जाएगी। उसके बाद फिर यहाँ पे मैंने अपनी अलमारी भी साफ़ की, अपनी साड़ियाँ वगैरह सही करके फिर इसको भी रख दिया है। और अभी जाना है मार्केट, तो जानू के साथ मार्केट जाऊँगी, थोड़ा सामान लाना है। इसके साथ ही दोस्तों इस वाले ब्लॉग को यहीं पर एंड करती हूँ। वीडियो ज़रा सा भी अच्छा लगा है तो एक लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों फिर अगली वीडियो में, अगली ब्लॉग में। तब तक के लिए bye bye and take care.